माननिय सदश्यगान संसोत के इस समवत सत्र को संभधित कात्ते हुए मुझे हार्थीक प्रसंता को ले पूची मेहने पहले देश ने अपनी आजादी के पचछतर बर्स पुरी करके आजादी के अमरुद काल में प्रभेश किया है आजादी के इस अमरुद काल में हजारों बर्सों के गोरव साली अतित का गोर्भ जुड़ा है भारत के सतंत्रता संग्राम की प्रिवणाय जुड़ी है और भारत के स्वर्निम भविश्यों के संकल्ब जुड़ी है अम्रुतकल के यह 25 बर्ष का कालखंड सतंत्रता की स्वर्णिम सातव सताब दिका और विक्षित भारत के निर्मान का कालखंड है यह 25 बर्ष हम सब के लिए और देश के प्रत्यक नागरिक के लिए करतव्यों की पराकास्टा करके दिखाने के यह हमारे समने युग निर्मान का अबर्ष अर है और हमें इस अफसर के लिए स्वर्थ प्रतिस्वर्थ सामर्थ के साथ हार ख्यों कार्य करना है हमें 2047 तक ऐसे रास्टर का निर्मान करना है जो अतित के गोर्व से जुड़ा हो और जिसमें आधनिकता का हार सोर्निम अध्धाय हो हमें एसा भारत बनाना है जो आत्मनिर्भोर हो और जो अपने मानुव्य दाइत्तों का पूरा करने के लिए भी समर्थ हो एसा भारत हो जिसमें गरी भी ना हो जिसका मध्धं वर्ध भी वोहःभव से युख्थ हो एसा भारत हो जिसकी जुबा सकति और नारिसकति सोमाज और रास्टर को दिशा देने के लिए सोबसे आगे घड़े खड़े हो जिसके जुबा समय से दो कोदम आगे चलते हो एशा भारत जिसकी विविदता और अधिक उज्जल हो जिसकी एकता और अधिक अटल हो दो हजा संचालिस में देश जोब इस सच्चाई को जिवन्त करेगा तो निस्तित रूप से उस भव्यों निर्मान की नीव का अबलकन और अकलन भी करेगा तो आजादी के अमुरुतकाल की इस प्रथम बेला को एक अलग आस्ता के साथ देखा जाएगा इसलिए आज अमुरुतकाल का ये समय एक अलकन बहुत महत्तपुन हो गया है माननियों सदस्यगों मेरी सरकार को देश के लोगों ने जो पहली बार सेवा का अबस्षर दिया तो शबका साथ शबका विकास के मंत्र से हमने शुरुआत की थी समय के साथ इसमें शबका विश्वास और सबका प्रयास भी जुढा गया एही मंत्र आज विक्षित भारत के नीर्मान की प्रणा बन शुका है विकास के ये कत्तव्यपत पर चलते हुए मेरी सरकार को कुछी मेहने में नो वर्ष पूरी हो जाएगी मेरी सरकार के लोगभक नो वर्ष में भारत के लोगों ने उनेक सक्रात्मक परिवर्तन पहली बार देखे हैं सोब से बड़ा परिवर्तन एग वा है कि आज हार भारतियों का आत्म विश्वास सीर्ष पर है और दुनिया का भारत को देखने का नजरिया बदला है जो भारत कभी अपनी अधिकांग समस्षाओं के समाधान के लिए दुसरों पर निर्भर था वही आज दुनिया की समस्षाओं के समाधान का माध्धम बन रहा है जीन मूल सुविधाओं के लिए देश की एक बड़ी आबादी ने दोसों को तक इंतजार किया वे इन वर्सों में उसे मिली है जीस आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर की हम कभी कामना करते थे और इन वर्सों में देश में बनना शुरू हुआ है आज आज भारत में एशा डिजिटल नेट्वार्ट तियार हुआ है जिससे विक्सित दिशा में देशों में प्रिवणा ले रही है बड़े बड़े घटेलों सरकरी जो जनाओं में बस्टाचर की जीन समस्चाओं से देश मुक्ती चाहता था और मुक्ती आप देश को मिल रही है पॉलिशी पारलिसिस के चोच्चा से बाहर आका आज देश की पहंचान तेज विकास और दूरगा में दृष्टी सिक के लिए फैसलों के लिए भी जाने जाते हैं इसलिए हम दुनिया की दोस्मे नंबर की अर्थ व्यवस्टाच से पांच में नंबर पर पहंचान तेज़ें इही ओर नीभे जो आने बाले पच्चिस साल में विक्षित भारोक के निर्मान के आत्म विश्वास को बलोन्त करेगी मानोनिय सद्दस्योगन भोगवान वसब्वेश्वन ने कहा था कायो को भे कैलास अथा कर्मों ही पुजा है कर्मों में ही सिर्थ उनके दिखाई मार्गों पर चलते हुए मेरी सरका राष्टों निर्मा के कत्व्यों को पुरा करने में तत्पत्ता से जूती है आज भारत में एक स्तीर, निडर, निर्नायक और बड़े सपनों के लिए काम कान्यवाले सरकार है आज भारत में इमांदार का सन्मान कान्यवाले सरकार है आज भारत में गरिबी को 27 समाधान और उनके 27 ससक्ति करण के लिए काम कान्यवाले सरकार है आज भारत में अभूत पुर्बव स्पीर्ड और स्केल पर काम कान्यवाले सरकार है आज भारत में इनोभेशन और टेकनोलोजी के माध्दम से जनकल्लान को सर्बो परी रखने वाले सरकार है आज भारत में मोहिलाओं के सामने से हार बाधा को दूर करने वाली समसरकार है आज भारत में प्रगति के साथ ही प्रकुति का भी संगरक्षन करने वाली सरकार है आज भारत में विरास्वत के सोमरक्षड के साथ ही आधुनिक्ता को बढ़ावा देने वाली सरकार है आज भारत में अपनी बैसिक भुमिका को लेकर आत्म विश्वास से आगे बढ़ने वाली सरकार है माननन्य सदस्योगन में आज इस सुत्र के मादम से देशपास्यों का अभार व्यक्त कात्ति हूं की उन्होंने लागादार दो बार एक स्टीर सवरकार को चूला है मेरी सरकार ने देशित को सोदेव स्वर्व परी रखा निती रोन निती में स्वर्म पुर्ण परिवर्टन की इच्छा सक्ती दिखाई साजिपकार स्ट्राइक से लेकर आतंबात को पठर प्रहार तोक एलोसीर से लेकर एलेसी तोक हार दूस्षा होसके कड़े जो बापतोक अर्टिकाल अर्टिकाल 370 को हटाने से लेकर तीन तलाख तो मेरी सरकार की पेंचान एक निनना एक सरकार की रहने को स्थीर और निनना एक सरकार होने का लाब हमें एक सो साल की सबसे बड़ी आपदा और उसके बाद वनी परिष्टितियों से निपरने में मिल रहा है दुनिया में जहां भी राजनीतिक अस्तिरता है और देश आज भी सोन संकोट से घे रहे हैं लेकिन मेरे सरकार ने राष्टर हित में जो भी निननल किये उससे सार भारत का बाकी दुनिया से बहुत बेहतर स्थिति में माननियों सदस्यगों मेरी सरकार का स्पष्ट मोथ है कि भष्टाचार लखतंत्रों का और समाजिक न्याय का सबसे बड़ा दुस्मन है इसलिए बिते बस्ट से भष्टाचार के विरूत निरंतर लड़ाई चल रही है हमने सुनिस्चित किया है की व्यभश्टा में इमांदार का सवनमान होगा भष्टाचरियों के लिए समाज में किसी भी प्रकार की स्वहानभुति ना हो इसके लिए समाजिक चतना भी डेश में बढ़ है बिते बर्सों में बरस्टाचार मुक्त इकोसिस्टम बनाने की दिशा में बेनामी सम्पती अधिनियम को नोटिफाई किया गया है। बनाया गया है। इनकुम टक्स रिटान फाईल करने के कोई जोटिलताओं को खोतम कर देश बासियों का जीवन आसान बनाया गया है। फेसलेस जांच को बढ़ावा देने की बजह से बेबस्ता में पारदोसिता आई है और उसे जोबाब देह भी बनाया गया है। पहले टाक्स रिटान के लिए लोंबा इंतिजार करना पड़ता था। आज आई टी आर भनने के कुछी दिनों के भीतर रिफंट मिल जाता है। आज GST से पारदोसिता के साथ साथ करदाताओं की गरिमा भी सुनी स्चित हो रही है। जन्धन, आधार, मोबाइल से कोज फोर्ज लाबारतियों को हटाने से लेका One Nation, One Ration Card तोक एक बहुत बड़ा स्थाई सुधार हमने किया। बीते बर्सों में, DBT के रूप में, Digital India के रूप में एक स्थाई और पारदोसी वेवस्ता देश ने तेयार की है। आज 300 से ज्यादा जोजनाओं का पेशा सीधे लाबारतियों के बैंक खते तोक पहुंच आए। अब दोग पूरी पारिद सत्य से 27 लाग क्रोर रूपिय से ज्यादा की रुकम क्रोरों लोगों तोक पहुंच आए गई है। वार्ड बेंक की रिपर्ड कात्ती है कि एशा जोजनाओं और एशी वेवस्ताओं के कारण ही कोरोना काल में भारोत क्रोरों लोगों को गरीबी रेखा से नीचे जाने से बचा पाया है। जो भष्टाचा रुकता है और टाक्स की पाई-पाई का सोदुबोचक होता है तो भार टाक्स प्यार को भी गर्भ होता है। मानोनियों सदस्योगन आज देश का इमांदर करदाता चाहता है कि सरोकारें सोटकाट की राजनीती से बचे एशा जो जनाए बने जो समस्षाओं के स्थाई समाधान को प्रसाहित करें। जिन से सामन्नो जोन का सशक्तिकरण को इसलिए मेरी सरकार ने बत्मान चुनोतियों से निपटने के साथ ही देश बासियों के दिर्खो का सशक्तिकरण पर बोल दिया है। गरिबी होटा आपके बल नारा नहीं रह गया है। आप मेरी सरकारदार गरिब की चिंताओं का 27 समाधार करते हुए उससे सोशक बनाने के काम क्या जा रहा है। जैसे गरिबी का एक बहुत बड़ा कारण बीमारी होती है। गुम्भी बीमार से गरिब परिबार का होसला पुरी तरह से तूड़ जाता है। पिढ़ियां कोर्श से डुबे जाती है। गरिब को इस सिंता से मुक्त गानने के लिए राष्ट्र बाशी ब्यापी आयुसमान भारत जजना शुरू की गई है। इसके तहट पचास क्रोश से अधिक देश बाशियों के लिए मुफत इलाज की सुबिधा दी गई। आयुसमान भारत जजना ने देश के करोणों गरीब अपा और गरीब होने से बचाया है। उने एक गरीब उनके असी हजार करोर रूपिया खर्च होने से बचा रहे हैं। आज देश बरने करीब 9000 जनावसोधी केंद्र में बहुत कम किमोद में दावाईल उकलब कराए जा रहे हैं। इससे बिपे बर्षा में गरीबी के करीब 20 जनावसोधी करोर रूपिया बचे है। यानि सिर्थ आईस्मन भारत और जनावसोधी परिज़जना से ही देशवासियों को एक लार क्रोर रूपिया की मदर भी। मैं समान्यों नागरिकों के जिबन से जुड़े सोब से महत्तो पुण सुंसाधन पानी का उदाहरण आप सभी के सामने रखना चाहूंगे। मेरी सरकान ने हार घर जल पहुँचाने के लिए जल जिबन मिशन शुरू किया। पहले उसके पहले तक साथ दोसकों में देश में करीब सोभा तीन करोर घरतों की पानी का कनेक्शन पहुँचा था। लेकिन जल जिबन मिशन के तहट इन तीन बर्सों में से करीब 11 करोर परिबार पाइब ट्वाटर सप्लाई से जुचा है। इसका सबसे ज़्यादा लाग गरीब परिबार को ही मिल रहा है। उसकी चिंता का 27 समाधान हो रहा है। बीते बर्सों में सरकान ने साठे तीन करोर से अधिक गरीब परिबारिवों को पक्का घर बना कर दिया है। जब घर मिलता है तो नाया आत्मविस्वास आता है। इससे उस परिबार का बर्तमान तो सुधारता ही है। उस घर में जो संतन बड़े होते हैं उसके आत्मविस्वास में भी बृध्धी होती है। सुरकान ने टाइलेट, बिजली, पानी, गेस ऐसे हार मूल सुविधा की चिंता से गरीब को मुक्त करने का प्रयास किया है। इससे देश की जनता को भी ये विश्वास हुआ है कि सरकर जजना और सरकरी लाव बास्तों में जमिन पर पहुंचा है। और भारत देशे, विशाल देश में भी 100% कभरेज यानि सेचुरेशन संभव है। हमरी गरंथमी लिखा है अयोंग नीजोह परोब्यती गणोना लगुचेत संभ। यानि ए अपना है, ए प्रया है। एसी सोच सही नहीं होती। मेरी सरकार ने बीना किसी भेदवाब के हार बर्द के लिए काम किया है। बीते कुछ बस्तों में मेरी सरकार के प्रयासों के नतिजा है कि उन्हें एक मूल सुभी धाएं। आज या तो स्वध प्रतिशयत अबादी तक पहुंच चुकी है या फिर उस लख्ष के बहुत निकट है। मेरी सरकार हार या याना में सथ प्रतिशयत सचुरेशन के साथ ही अंतद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् देखा है कि कुरोना काल के दोरान दुनिया भर में किस तरह गरीब के लिए गुजारा मुश्किल हो गिया था लेकिन भारत उन देशों में से एक है जिसने गरीब का जीवन बचाने का सरबच्च प्रतमिक्ता दी और पचिस की कि देश में कोई गरीब भूका नहीं सोय है मुझे खुछी है कि मेरी सरकार ने पियम गरीब के लाण अन्य जोजना को नहीं परिश्तितियों के अनुसार आगे भी चलाने का निन्नों लिया है यह एक संबेद अन्सिल्व और गरीब हीतेशी सरकार की पहचान है पियम गरीब को लाण अन्य जोजना के तहट सरकार गरीबों को मुख़त अनाज के लिए लोगभग साढ़े तीन लाग क्रोर रूपया खर्च कर चुकी आज इस जोजना के प्रसंशा पूरी बिस्सों में हो रही है इस प्रसंशा की ये बजह ये भी है कि टेक्नोलोजी की मदद से बनी पारदस वेवस्ता में आज पूरा का पूरा हार लाभारती तोग पहुँच रहा है मानोनिय सदस्चगण हमारे देश में एसे उनेक बर्ग तो था एसे उनेक छेत्र है जिनकी उमीदों और आवसुकतां पर समुचित ध्यान दे कर ही समगर विकास की परिकलपना की पूरा की जा सकती आप मेरी सरकार एसे हार बंचित बर्गों और बंचित छेत्रों को बरियता देते हुई काम कर रही है मेरे सरकार ने हार उस समाज की इच्छाओं को पूरा किया है जो सदियां से बंचित रहा था गरीप दलीत पिछडे आदिवासी इनकी इच्छाओं को पूरा कर उन्हें सोपने देखने का साहोस दिया है कोई भी काम और कोई भी प्रयास छोटा नहीं होता वलकि विकास में सभी की आपनी हुमिका है इसी भाब के साथ बंचित वर्गो और ओबिकसित छेत्रों के विकास पर बोल दिया जा रहा है करेहडी ठेले फुटपात पर बड़ी संख्या में हमारे छोटे बेवसाई अपना व्यापर करवार और दुकान धरी करते हैं मेरी सरकाने विकास में इन सथियों की भुमिका को भी सरा है इसलिए पहली बार इनको फर्माल बेंकिन से जोड़ा और प्रियेम स्वोनिधी के मार्थम से सस्ते और बिना गरेंटी के रून की बेवस्ता की जोजोना के तहत स्ट्रीट भेंडोर्स को डिजिटाल लेंदेन के लिए प्रशाहन राशी प्रधान की जा रही है अभी तक करीब 40 लाग साथियों को इसके तहत रून दिया जा चुका है मेरी सरकर की प्राफ्थमित्ता में देश के 11 करोर छोटे किसान भी है यह छोटे किसान 200 कों से सरकर की प्राफ्थमित्ता से बनचित रहे थे आप इन्हें सशक्त और समूद करने के लिए हार तरह की कसिस्ष की जा रही है पीएम किसाम सुनना निधी के तहट इन छोटी किसानों को सोबा दो लाग प्रो रूपिया से अधिक की मदद दी गई खास बात एई है कि इन लाभार्तियों में लगभुक तीन करोन लाभार्ति मोहिला है इससे अभी तक लोगभुक चोबवन हजार क्रो रूपिया मोहिला किसानों को मिल चुकी है इसी तरह छोटी किसानों के लिए फोस्वल भीमा सोयल हेल्थ कार्ड किसान क्रेडिट कार्ड के सी सी की कोभरेज बढ़ाने के साथ ही हमारी सरकान ने पहली बार पोसुपालों को और मोच्वारों को भी किसान क्रेडिट कार्ड की सुभिधा से जोड़ा किसानों के सामर्थ को बढ़ाने के लिए एप्पी ओ यानी फार्मार प्रोडूसर अरगानाईजसंस की स्तापना से लेकार फोसुपालों के में बुद्धी कात्ते हुए मेरे सरकार छोटी किसानों के साथ मोजबूते से खड़ी मानिया सदस्योगन मेरी सरकार ने अनुसुचित जाती जन जाती और अन्यों पिछड़ा बर्ग के आठंका को जगाया है यह ओही बर्ग है जो विकास के लाव से सबसे अधिक बंचित था आप जो मूल सुबिधाएं इस बर्ग तक पहुँच रही है तो यह लोग नए सपने देखने में सख्यम हो पार अनुसुचित जाती के समाजीत आर्थीक सोशक्ति करोण के लिए डक्टर अम्बेतकार उस्सवधाम अम्रुद जल्धरा और जुबा उद्धोमी योजोना जैसे कार्योक्रम चलाए जा रहे है आदिवासी गोरव के लिए तो मेरी सरकान ने अभूत पुर्वप फेशाला किये हैं पहले बार देश ने भगवान बिर्शामुडा के जन्म दिवस को जन जाते गोरव दिवस के रुट के मनाना शुरूद हाली में मानगोर धाम में सरकान ने आदिवासी कांती बीरों को पहली बार राष्ट्योस्तोर पर स्रधान जली दिए आज 36,000 से ओधिक आदिवासी बहुल्यो बाले गाउं को प्रधान मंत्री आदी आदर सोग्याम जोजोना के तहत बिक्षित किया जा रहा है आज देश में 46,000 से ओधिक एकलव्यो मोडेल स्कूल आदिवासी छेत्रों में खुल चुकी है देश भर में 3,000 से ओधिक बंधन विकास केंद्रों आजिवेका के लिए साधन बने है मेरी सरकान ने राष्ट्य पित्राबर्ग आयोग को संभी धनिक दर्जा देका अबिसी के वेलफार के लिए हमारी प्रतिवधता को स्पस्ट किया है बंजारा गुमन्तु और धोगुमन्तु समुदाय के लिए भी पहली बार वेलफार एंड डेवलोप्मेंट बोर्ड का गठन किया गया माने नियस दश्यगों देश में एक सो से अधिक जीले एसे थे जो विकास के उनेक पेमानों से पीछे रह गये थे सरकार ने इन जीलों को आकांखी जीले आस्पिरसनाल डिस्टिस घोस्थिसकर इनके विकास पर ध्यान दिया आज ये जीले देश के दुसरे जीले से बराबरी की और बढ़ रहे है आकांखी जीले को सफलता के को आप मेरी सरकार ब्लोक्स स्टोर पर दोहराने के लिए काम कर रही है और इसके लिए देश में 500 ब्लोक्स को आस्पिरसनाल ब्लोक के रूप में विक्सित करने का कारियों सुरू किया गया ए आकांखी ब्लोक समाजी की नियाई की एक संस्थागोत बेबस्ता के तरफ़ विक्सित के जा रहे है देश के जनजात्य छेत्रों, पहाड़ी छेत्रों, समुद्री छेत्रों और सुमावی सी छेत्रों को भी बिते दोसों को में विक्स का सिमित ला भी मिल पाया था 39 और जमकस्मिर में भी दुर्गों परिस्तितियों के साथ साथ पसंती और अंदलोन बात आतंक बात भी विकास के सामने बहुत बड़ चुनती थी मेरी सरकार ने 27 संती के लिए भी उनेक सफल कदम उठाए हैं और भोगलिक चुनतियों को भी चुनती दी है इसी के परिणाम है कि 39 और हमारे सिमावर्ति चेत्र विकास की एक नई नीतिका निद्व्यतिका अनुभब कर रहे है सिमावर्ति गाउं तक बेहतोर सुविधाएं पहजाने के लिए मेरी सरकार ने भाइब्रांट भिलेजेस प्रोग्राम पर काम सुरू किया राष्टि यो शुरुख्या की दृस्टी से भी शिमावर्ति चेत्रों में अभूत पूर्व इंस्प्राक्टर बी थे सालों में तियार किया गया है इससे भी इन चेत्रों में विकास की गति मिल रही है पिछले कुछ दोसोपों से रास्ट्यों सुरुख्या के लिए बहुत बड़ा ख्यत्रा बन चुकी बाम्पत्ती हिस्सा भी आप कुछ जीलोतों की सिमीत रहे गए हैं मानियों सदस्यकण मेरी सरकार की एक बहुत बड़ी उपलब्धी मोहिला सो सक्तिकरण की रही है इस संधर में मुझे नारी सक्ति नामक एक प्रेड़ो कविता का स्मरोन होता है जीसे भारतिय साहित्यों की अमर्स भीभूती स्वाधिन्ता से नानी तो था ओडिया भासा की सुप्रसित नारी कभी उटकल भारति कुंतलकुमरी साबतने लिखा था आज से लोगभक सो बर्स पहले उन्होंने ए उद्खस किया था बसुन्धरा तोले भारत और अमनी नुहे हिने नुहे दिनो अमरो किर्योती कटी जुगे कभे जगतों नुहे बोलीना और ठाथ भारत के नारी भारत के नारी पृथिवी पर किसी की तुलोना में ना तो हीन है ना दीन है स्वंपुन जगत में उसकी अमर किर्थी युगो युगो तक कभी लुप्त नहीं होगी यानि सद्यव बनीर है मुझे ये देकर गोर्ब होता है कि आज आज की हमारी बेहने और बेटियां उत्कुल भारती के सुपनों के अनूरू बिश्योस्तोर और आपनी किर्थी पता का लाहरा रहे हैं मुझे प्रसंता है कि मोहिलाओं की ऐसी प्रगती के पीसे मेरी सरकार के प्रयासों का संबल रहा है मेरी सरकादर जितने भी कल्लानकरी जजनाए शुरू की गई है उनके चेंद्रों में मोहिलाओं का जिवन आसान बनाना मोहिलाओं को रोजगार सो रोजगार के नई अपसर देना और मोहिला ससक्ति करण रहा है मोहिला उत्थान में जहां पुराना धरनाओं और पुरानी मन्योताओं को तोड़ना भी पढ़ा उससे भी सरकार पिछे नहीं है दिये बेटी बचा बेटी पढ़ा और विजान की सफलता आज हम देख रहे हैं सरका के प्रयारसों से समाज में जो चितना आई उससे बेटीयों की संख्या में निरन तर बुद्धी हो रही है देश में देश में पहली बार पुरुसों की तुलोना में मोहिलाओं की संख्या अधी कुई है ये बंग महिलाओं का स्वास्त भी पहले के मुकाबिले और बेहतोर हुआ है प्रधान मंत्री सुरोख्षित मात्रु तो भियान हो या फिर प्रधान मंत्री मात्रु बंदना योजना इन में मा और बच्चे दोनों की जिबन को बचाने में हम सफल रहे है आउस्मन भारत योजना की भी लोगभग पुच्चास प्रतिस्वतला भरती मोहिलाओं ही है माना नियो सदस्य लगवाना मेरी सरकार बेटियों की पढ़ाई से लेकर उनके केरियों तो हार बाधा को दूर करने का प्रयास कर रही है देश के सरकारी स्कूलों में बेटियों के लिए अलग टैलेट का निर्मार भो या फिर सानिट रेट पेट से जुड़ी योजना इससे बेटियों के ड्रोप आउट रेट भी बहुत कम आई है सच्च भारत अभियान से मोहिलाओं की गरिमा तो बढ़ी ही है इससे एक सुरत्थिक माहल भी उन्हें मिला है सुकन्या सुजना सम्रुधि जजना से देश बहुत की करोणों बेटियां के बेहतर अभविस्चों के लिए पहली बार सेविंग एकाउंट खुली है नई राष्ट्य सिख्धानिती में भी बेटियां की सिख्धा के लिए अनेक महत्तोपुनों कदम उठाई गई है मेरी सरकार ने ये भी सुनिस्चित किया है कि किसी भी काम किसी भी कार्यों खेत्र में मोहिलाओं के लिए कोई बंदिस ना हो इसलिए माइनिंग से लेका सेना में अग्रीम मोच्चे तो हार सेक्टर में मोहिलाओं की भुर्टी को खोल दिया गया स्वनिक स्कूलों से लेका मिलिटरी ट्रेनिंग स्कूलों तो में आप हमारी बेटियां पढ़ाई और ट्रेनिंग कर रही है ये मेरी सरकार ही है जिसने मात्रूत अवकास को बारव सब्ताहों से बढ़ागाई 26 सब्ताहक किया है मूद्रा जजना की लोगभग सत्तर प्रतिस्द लाभरती मोहिला उद्ध्यमी ही है एक स्ताडी के अनुसार एक स्ताडी के अनुसार इस जजना से मोहिलां की आर्थिक सक्ति और समाजिक फैसलों में उनकी भागी धरी बढ़ी है पीएम अबास जजना के तहट मिलने बाली घरों की रेज़ेस्ट्री भी मोहिलां के नाम को और होने से मोहिलां का आत्मविच्छा सबढ़ाई जन्धन जजना से पहली बार देश में बेंकिंग सुविधाम में मोहिलां और पुरुसों की बीच आप बराबरी आ गई है देश में इस समय असी लाग से जादा सोयंग स्वायवता समोह भी काम कर रही है जिन में करीब नो क्रोर मोहिलां जूडी हुई है इन मोहिला सोयंग स्वायवता समोह को सरकार द्वारा लाखों क्रोर रुपया की मदद दी जा रही है माननिय सदस्यगान हमारी विराशोत हमें जोडों से जड़ती है और हमारा विकास आस्मान को छुने का हसला देता है इसलिए मेरी सरकार ने विराशोत को मजबुती देने और विकास को प्राथमिक्ता देने की रहा चुमा आज एक त्रप देश में ओजड़ाधाम का निर्मार हो रहा है तो ओही तो ओही दूसरी त्रप आधुनिक संग्सद भवन भी बन रहा है एक त्रप हमने केदा ना थाम कासी विस्चोना धाम और मुहाकल महालोक का निर्मान किया तो ओही हार जिल्लों में हामरी सरकार मेडिकल कोलेज भी बन वार एक त्रप खाम अपने तीर्थो और एतिहासिक दरहोर का विकास कर रहे हैं तो ओही दूसरी त्रप भारत दुनिया की बड़ी स्पेस पावर बन रहा है भारत ने पहला प्राइबेट सेटलेट भी लंच किया है एक त्रप खाम आदी संकराचार भगवान वसब्वेशर तिरु बल्लुबर गुरु नानक देव जेसे संतो को के दिखाई रास्ते पर आगे बढ़ रहे हैं ओही दूसरी त्रप आज भारत हाइटेक नोलेज का होब भी बनता जा रहा है एक त्रप हम काशी तमिल संगोमों के जरीए एक भारत तस्टे भारत की भावनात को मजबूत कर रहे हैं तो ओही वान नेशन वान राशनकार जेसे आधुनिक वेवस्ता भी बन रहे हैं दिजिटाल इंडिया और 5G टेकनोलोजी में भारत के सामर्थ का लोहा आज पूरी दुनिया में मानदा आज भारत जहां जोग और अयुर्वेद जेसी आपनी पुरातन विधाओं को पूरी दुनिया तो पहुंचा रहा है ओही दूसरी तरफ फार्मासी और वार्ल्द की नई पहँचान भी सोशक्त कर रहे हैं आज भारत प्राकुतिक खेती को मिलेट्स की आपनी पुरामपुरा फसोलों को प्रसाहित कर रहा है ओही नानो इुरिया जेसी आधुनिक टेकनोलोजी का भी विकास किया है कि खेती के लिए एक तरफ जहां ग्रामिन इंफ्रास्ट्रक्ट्रक्चर को हम बेहतर बना रहे हैं ओही दूसरी तरफ ड्रोन टेकनोलोजी से सोलार पावार से किसान को टाकोत दे रहे हैं सेहरों में जहां स्मार्ठ सुविधाओं के विकास पर बोल दिया जा रहा है ओही स्वामित्त जोजोना में पहली बार गाउं के घरों को की ड्रोन से में पिंग की जा रही है आजादी के अम्रुत महस्वपकर जहां आज हार जिल्ले में 75 अम्रुत स्वरबर बनाया जा रहा है तो ओही सेकड़ों आधुनीक बंदे भारत प्रेने भी लंच किया जा रहा है एक और हमारे व्यापार की प्रमपरागत ताकत ज़ नदी जल्मार्ग और बंदोर गाउं को भी आधुनीक बनाया जा रहा है तो मोल्टी मडल कनेक्टिविटी और लजिस्टिक पार का नेटवार भी तेयार हो रहे है मानने सदस्यगोन आजादी के अम्रुतकाल में देश पंचो प्राणी की प्रेणा से आगे बढ़ रहे है गुलामी के हार नीशान हार मान सिक्ता से मुक्ति दिलानी के लिए भी मेरी सरकार निरंत निरंत और प्रयासरत जो तभी राजपत था और आप कर्टब्यपत बन चुका आज कर्टब्यपत पर नेताजी सुबास चंद्रबोस की प्रतिमा हार भारत्यों को हार भारत्यों को गोरा बनित कर रही है तो अंड़मान निकवार में भी नेताजी और आजादीन्ज भोज के सोर्यों को हमने सुन्मन दिया है अभी कूछी दिन पहले मेरी सरकान ने अंड़मन निकवार दीप सो मुहे में नेताजी सुबास चंद्रबोस आइलांड को नेताजी को समर्पित भव्यो समर्ष स्मारोक और म्यूजियम का सिड़ा न्यास भी किया है भारुतियो सेना के पुरंबीर चक्रोबी जताओं के नाम पर अंड़मन निकवार के एक किस दिपों का नाम करों भी प्याद एक प्रोफ नाशनल उआर मेमरियल आज राष्ट्यों सोर्यों का प्रतिक बन गया है तो ओही हमारी नोशेना को भी आप चत्रोपती बीर सिवाजी महराज का दिया प्रतिक जिपने गया एक तुरप जहां भोगवान विर्शा मुंडा सही तमाम आदिवासी सोतंत्रता से नावनों से जुड़े संगराड़यों बन रहे है डाक्तर बाबा साहब आमबेत गर के पंचतिर्थ बनाया गिया है ओही दूसरी तरोप हार प्रधान मुंत्री के योगदान को दर्शाने वाले प्रधान मुंत्री सोंगराड़यों का निर्माण दिप्या गिया देश में प्रतों बीर बाल दिबस को भी पूरे गर्व और स्रधा के से मनाया गिया इतिहास की पिडां और उनके साथ जुड़े सिखाओं को जागरुत रखने के लिए देश में बिभाजन बिभीशिका स्मूर्ती दिबस की शुरुआत भी मेरी सरकार्ने की निर्माण देश को मिलना शुरू है आज भारत में मेनिफेक्चरिंग की आपनी केपासिटी भी बढ़ रही है और दुनिया वर से भी मेनिफेक्चरिंग कमपणिया भारत आ रहे हैं आज हम भारत में ही सेमी कंडुक्टर चीफ से लेकर हावाई जहाज के निर्माण तोक के लिए प्रयास शुरू कर चुके हैं एसे ही प्रयासों का परिराम है कि भारत में बने सामान का निर्यात लगा दर बढ़ रहे हैं कुछ बर्स पहले तक कुछ बर्स पहले तक हम बड़ी संख्या में मोबाईल फोन आयात करते थे आज भारोद दूनिया में मोबाइल फोन का एक बड़ा निर्यातन बन चुका है देश में खेलोनाक के आयात में 70 प्रकिशत कमी आई है जोबकि निर्यात 60 प्रकिशत से भी ज़्यादा बढ़े है मेरी सरकार की पहल नहीं पहल के परिणाम सोरुप हमारे रख्या निर्यात छोगुना हो गया है मुझे गवर्भे कि हमारी सेना में आज आई एन एस विक्रांद के रूप में पहला सोदेशी यार कट केरियार भी सम्मिल जोआ है मेनिफ्यक्चरिंग के नए सेक्टर में ही प्रोब्यस नहीं करें बलकि खदी और ग्रामद्यक जेसे आपनी परमपरिक सेक्टर में भी प्रसंक्शनियों काम कर रहे है मेरी सरकार के प्रयासों से खदी के बिक्री में चार गुना बढ़ी है मानेन्य सदस्यगन मेरी सरकार ने इनवेशन और इंटर्पिनरस्टर पर निरंत और अभुद कुर्ब बल दिया है इससे दुनिया की सबसे युबा आवादिवाले हमारी देश की ताकत का सोदुबजोग हो रहा है आज हमारी जुबा अपने इनवेशन की ताकत दुनिया को देखा रहे है 2015 भारत ग्लोबाल इनवेशन इंडेक्स में 81 स्थान पर था आभाम 40 स्थान पर पहुंच गए साथ पस पहले जहां भारत में कुछ सो रेजिस्टर्ट स्टार्ट आप ही थे ओही आज ए संख्या लोगभग 90 हजर पहुंच चुके आज के युग में हमारी सनाओ का भी युवाशक्ति में सम्रुध होगा होना युद्ध्योशक्ति में निपुण होना टेक्नोलोजी की पावार से लेश रहना बहुत पहम है इन सिधानतों को ध्यान में रखते हुए अगनी विर जोजना सुरू के गिये है इससे देश की युवाशक्ति को सेनाओं के मजध्यों से राष्ट की सेवा का अधिकतम अपस्वर मिलेगा मेरी सरकार देश के जुबाओं की सक्ति को खेलों के जुरिये भी देश के सम्मन से जोड रही है हमारी खिलाडियों ने कमल्वयत गेम से लेकर अलम्पीक और पेरा गेम से अभुत पुर्वप्रदर्शनकार ये सबित किया है कि उनकी प्रतिवा किसी से भी कम नहीं देश के कोने कोने से एसे प्रतिवाओं को खोजने उनका टालेंट निखारने के लिए खेलों इंडिया गेम से खेलों इंडिया सेंटर से लेकर टोप स्कीम तो चलाई जा रही है हमारी सरकार हमारी सरकार दिव्यां को लेकर भी पुरी तरह संबेद्वन सिल है पेस में देश में एक साइन लांग्विज और सुगम्य भारत अभियान ने दिग्डांग सुगों को बहुत मदद दी है मानोनिय सतस्यगों बीते दोसकों में हमने भारत की इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण में दो बड़ी चुनोतियों देखी है एक इंफ्रास्ट्रक्चर के बड़े प्रोजेक्ट समय पर पूरी नहीं हो पाते थे दूसरा अलग-अलग बिभाग, अलग-अलग सरकारें अपने-अपने सुविधा से काम करती थी इससे सरकारी संसाधोन का दूरुप जगभी होता था समय भी अधिक लगता था और समय न्य जोन को भी असुविधा होती थी मेरी सरकान ने PM गति सक्ति नेशनल मास्टर प्लान बना कर इन चुनतियों से निपटने के लिए ठोस कदम उठाये है PM गति सक्ति नेशनल मास्टर प्लान को लेकर राज़ोर Union Territories ने भी उस्साहोद दिखाये है इससे देश में Multimodal Connectivity का भी विश्तार होगा मेरी सरकार भारत को सबसे competitive लोजिस्टिक भब बनाने के लिए प्रयासरोत है इसके लिए पिछले बस देश में National Logistics Policy लागू की गई है इस पोलिसी के लागू हने से लोजिस्टिक कोश्ट में कफी कमी आई है मेरी सरकार देश के विकास के लिए जिस स्पीड और स्केल पर काम कर रही है और अभूत पुर्व है और तुलोनियों है मेरी सरकार ने आने के बाद भारत के गरिबी के लिए और सोतन हार रोज आबास योजोना के ग्यारा हज़ार घार बने इसी अवधी में भारत में हार रोज औसो तम धाई लाक लोग प्रोडबेंड कनेक्शन से जुड़े हार रोज पुच्पन हज़र से ज़्यादा ग्यास कनेक्शन दिये गे मुद्रा जोजना के तहित हार रोज साथ सो क्रोर रुपिय से ज़्यादा का लोन दिया गया बीते आठ नो बोर्स में भारत में लोग भार महीने एक मेडिकाल कोलेज बना है इस दोरान देश में हार दिन में दो कोलेज की स्तापना हुई है हार सप्ता हो एक इन्वर्सिटी बनी है सिर्फ दो सल के भितर भारत ने 220 करोर से ज़्यादा भेक्सिन की डोज भी दी है सोश्याल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करे तो साल दो हजार चार से दो हजार चोदा की बीच देश में जहां 145 मेडिकाल कोलेज खुले थे ओही मेरी सरकार ने 2014 में दो हजार बाइस तोक 14 से 2022 तोक 260 से अधिक मेडिकाल कोलेज को लेगा मेडिकाल की पढ़एकर है चात्रों के लिए ग्राजुएट और पोस्ट ग्रावट्चिस्टों की संख्या अब पहले के मुकाबले देश में दुगुनी हो चुकी है 2014 से पहले जहां देश में कुल लगभख साथ सो पच्चिस भी सभी दालाई थे ओही बीते के बल आट बर्षा में तीन सो से अधिक नई भी सभी दालाई बने इसे दोरान देश में पांच हाजार से अधिक कोलेज भी खले गई है इसी प्रकार फिजिकल इंट्रास्ट्रक्चर में तो देश में कई नहीं रेकोर्ड बने है प्रधान मंत्री ग्राम सोड़क जोजनामी 2013-14 तक देश में करीब 3,81,000 किलोमेटर सोड़के बनी थी जबकि 2021-22 तक ग्रामीन सोड़कों का ये नेटवाक 7,000,000 किलोमेटर से भी ज़ादा हो दिया आप तो देश की 99 प्रतिसवत से अधिक बस्तियां सोड़क मार्श से जूड़ चुकी है वर्ल्ड बेंक सहीत ओने सोंस्ताओं की स्टाड़ी के अनुसार ग्रामीन सोड़कों से गाउं में रजगार, खेती, सिख्या और स्वास्त पर बहुत सक्राम और असर पड़ा नेशनल हाउए नेटवार्ट में पिछले आठ वरसों के दोरान पुच्पन प्रतिसवत से ज़्यादा की बढ़त्तरी हुई है जल्दी भारत मला प्रोजेट के तहर देश के पांसो पच्चास से ज़्यादा जीले हाउए से जूड़ जाएंगे और वेवस्ता को गोती देने बाले कोरिडर्स की संखा छे से बढ़कर पच्चास होने बाली है इसी तरह देश के एवियेशन सेक्टर भी तेजी से आगे बढ़ रहा है साल 2014 तक जहां देश में यारपट्स की संखा चस्तर थी और आप बढ़कर 147 होने आज भारत दुनिया का तीसरा बड़ा अभियसन मार्केट बन चुका है इसमें उडान जजनाक की भी बहुत बड़ी भूमी का भार्योतिय रेलिये आपने आधुनिक अबतार में सामने आ रही है और देश के रेलिये मेप में उनेक दुरकम छेत्रों भी जूट रहा है बंदे भरस एक्स्प्रेस के रूप में एक आधुनिक और सेमी हाई स्पीड ट्रेन भार्योतिय रेल का हिस्सा बन चुका है जामु कस्मीर और नोर्टिस्ट के दुरकम छेत्रों को भी रेलिये से जुड़ा जा रहा है देश के बड़े रेलिये स्टेशनों को आधुनिक बनाया जा रहा है भारोतिय रेलिये का दुनिया का सोब से बड़ा बिजली से चलने वाला रेलिये नेट्वार्क बनने की दिशा में तेजी से अग्रोसर है भारोतिय रेल को सुरुक्षित बनाने के लिए सोदेशी टेकनिक को बच का भी हम तेजी से बिश्तर कर रहे हैं मानन्य सदस्यगोन भारोत ने उस सोच को भी बदला है जो प्रगती और प्रकुती को परसपर बिरोधी मानती थी मेरी सरकार ग्रीन ग्रोध पर ध्यान दे रही है और पूरे विश्तर को मिशन लाइप से जडने पर बोल दे रही है हमारी सरकार ने पिछले आठ बर्षों में सलार इनर्जी चमता को करीब बीस गुना बढ़ाया है आज भारत रिनिवेबल इनर्जी की चमता में बिस्चो में चोथे स्थान पर है देश के बिजली उत्पादों की चालिस प्रतिसद चमता नोन फोसिल फुरेल्स में पेदा करने का लख्यों देश में नो बर्षों पहले ही हासिल कर लिया है ए सफलता बर्ष दो हजार सोत्तोर तक नेट जिरो के हमारे संकल्ट को सोसक कर दिवाली है देश में पेट्रोल में 20-30 इथनल ब्लेंडिंग के लख पर भी तेजी से काम चल रहे है सरकार ने हाल में मीश्वन हाइडरोजन को भी सिक्रूती दी है ये ग्रीन इनर्जी के चेत्रम भारत में लाख प्रो रूपय की निवेश की को आकर्षित करना करने बले है इसे फोल्सरूप ग्रीन इनर्जी को लेकर भी और इनर्जी सिकूरिटी के लिए भी बीदेशों में हमारी निर्भरता कोम होगी देश के सहरों में प्रोदूसों कोम करना भी हमारी बहुत बड़ी प्राथमिक्ता है इसलिए इलेक्ट्रिक मोबिलीटी के लिए बहुत बड़े स्टोर पर काम चल रहा है ठेम जोजना के तहट राजनादी दिल्ली सोहित देश के उनेक सहरों में केंद्र सरकादारा साथ हज़र से अधिक इलेक्ट्रिवन बसे पाबलिक ट्रांस्पोर्ट में जोड़े जा रही है बिते आठ बर्सों में देश में मेट्रो नेट्वर्क में तीन गुना से अधिक बड़त्री हुई है आज 27 सहरों में मेट्रो ट्रेन पर काम चल रहा है इसी प्रकार देश भर में 100 से ज़्यादा नई वाटर वे भी बिक्सित किये जा रहा है नई वाटर वे से देश में ट्रांस्पोर्ट सेक्टोर का काया कॉल करने में मदद करेगी मानन या सदस्यवान आज की दुनिया में उनेक चुनोतियां से गुजर रहे है आज की दुनिया उनेक चुनोतियां से गुजर रहे है दोसों को पहले बनी अंतरास्टियों सोंस्थाओं की प्रासंगिक्ता और प्रभाप पर भी प्रसनों उट रहे हैं इन परिश्थितियों में भारत एशाद देश बन कर उभारा है जो आज की विभाजीत दुनिया को किसी ना किसी रूप से जोड रहा है आज भारत उन देशों में से एक है जो ग्लोबाल सप्लाइचेन पर विश्वास को फीर से सोशक्त कर रहे है इसलिए आज दुनिया भारत की तरफ उमीद की नजर से देखते हैं इस बोस भारत जी ट्वेंटी जे से प्रोभावी समुह का नेत्रुत कर रहा है वान आर्ट, वान फेमिली, वान फ्यूचर के मंच के साथ मंत्र के साथ भारत की पूरी कसिस है कि जी ट्वेंटी के सोदस्यों देशों के साथ मिलकार मोजूदा बोईशिक चुनोतियों का साहुहिक समाधान तलासा जाए मेरी सरकार इसको सिर्फ एक डिपलमाटिक प्रोग्राम तो क्सिमित नहीं रखना चाहते है बलकि पूरे देश के प्रयास से भारत के सामर्थ और संस्कूति को सोकेस करने का अफसर है इसलिए पूरे देश के दर्जोन शिहरों में सालबर जी ट्वेंट की बोईठे के आयोजित की जा रही है मानोनिय सदस्योगों ये भारत के बोईशिक क्रिष्टों का बेहतरिन दोर है इसमें दुनिया के विफिन्नों देशों के साथ आपने सोहयोग और मित्रोता को सोशक्त किया है एक तरफ हम इस बोईश की अध्योकता कर रहे हैं दूसरे त्रफ वार्ड का मेंबर होने के नाते इंडो पेसिफिक में सांती स्थिर्ता और समुर्धी के लिए काम कर रहे हैं हमने अपने राष्टियों हीतों का स्वर्वपरी रखते हुए अपने भूमी का का बिश्तर किया है अपकानिस्तन में भूमी भूकम हो या फिर स्री लोंका का संकट हम सब से पहले मानुविय सोहत सोहयोता लेकर पहुंचे भारत को लेकर आज जो सोद्भाव है उसका लाब हमें अपकानिस्तन और यूक्रेन में पैदा हुए संकट के दोरान भी मिला संकट में फशे अपने नागोरिकों को हम इन देशों से शुरुखित लेकर आए इस दोरान भारत ने कोई अन्योदेशों के नागोरिकों को की मदद करके अपना मानुविय सोरुख को पीर दुनिया के सामने प्रस्तुद किया मानुनिय सदस्यगोर भारत निए आतोंगबाद को लेकर जो कड़ा रूक अपनाया है उसको भी आज दुनिया समझ रहा है इसलिए आतोंगबाद के विरूद भारत की आवाज को हार मोंच पर गम्भिता से सुना जा रहा है पहले बर्स अक्टबर में भारत में पहली बार UNSC काउंटर टेरोरिज्म कोमिटी की एक बिसेस बोल्टक आयोजित की गई इसमें भी भारत में आतोंगबाद के विरूद आपनी भूमिका को स्पोस्ट किया साइबार सिकूरिटी से जुड़ी चिंताओं को भी मेरी सरकार गम्भिता से पूरे विश्चो के सामने रख रही है मेरी सरकार का हम साब मनना है कि 27 सान्ती तो भी संभव है जो भाम राजनीतिक और रोणनीक तकी रूप से ससक्त होंगे यसलिए आपने सवन्यों सक्ति के आधनी की करोंट पर हम निरंतर बोल दे रहे हैं मानोनियों सदस्योगन लगत अंत्र की जननी के रूप में भारत की अननत यात्रा अननत गोरोब से भरी हुई है हमने लगतंत्रों को एक मानुविय संस्कार के रूप में विक्षित किया है समरुद किया है आपने हजारों बोस्टों के अतीत की तहर तरही आने वाले सदियों में भी भारत मानुविय सभ्योता को की अभिरल धारा की तरह अनवरत गोतिमान रहेगा भारत का लगकंत्रो सम्रुद था, सोशक्त था और आगे भी सोशक्त होता रहेगा भारत की जिवटना अमर थी, आगे भी अमर रहेगी भारत का ज्यान विज्यान और अध्यत्म सदियों से विशो का मार दर्शन करता रहा है और आने बाले साधियों में भी बिश्यों की इसी तरह रहा देखा भारत के आदर्स और मुल्लों अंधोकार से भरे बूलामी के दोर में भी ओखुरुणों रहे हैं और ये आगे भी ओखुरुण बने रहेंगे एक राश्टर के रूप में भारत की पहँचान वतीत में भी ओमर थी और भविश्यों में भी ओमर रहेंगे लगत्वन्त्रों के केंद्रों इस संग्सद में हमारा प्रयास होना चाहिए कि हम मुश्किल लगने वाले लग्च्वत्ताई करें और उन्हें हासिल करके दिखाएं जो कल होना है उसे आज पुरा करने की कसिज करें जिसे दूसरे कोई आने वले दिनों में करने के बारे में सोच रहा है उसे हम भारत बसी पहले करके देखाएं आईए अपने बदधं संग बोह मनांग्सी जानताम और थाथ हम सब एक साथ कदम से कदम मिला कार चाले हमारे संकल स्तोरों में एकता का प्रभाह हो और हमारे अंतह करण एक दुरस्रे से जुड़े आईए हम राष्टो निर्माण के इस महायग्य में आपने कर्तभ्यपत पर चलते हुए संबिधान की सपदभ पुरा करे धन्यबाद जय हिन जय हिन करते हैं